यह हैं आज प्रेंड्स गूड मॉर्निंग अज़के इस वीडियो में हम लोगे यह पॉइंट वन का सेवन नमर का सवाल देखेंगे उस देवन नमर सवाल है इसका मान निकालना है तो क्या करेंगे तो इसका सोल्यूशन करेंगे लिखेंगे गिवन देट गिवन देट क्या है कोड थीटा इकवल तो सेवन बटर एक तो कोड थीटा के बराबर फोर्मुला होता है भी बटर पी यहाँ पर हमारा भी का मान होगया सेवन और भी का मान होगया एक संक्वन तिर्वुष बना लिए और इसका नाम देंगे ए बी सी यह संक्वन हुआ यह हमारा लंब हो गया यह करन हो गया यह अधा हो गया अब कोट ठीटा देख रहें यहां पर कोट ठीटा है यानि एंगिल जो है ठीटा है सभाएं नियों को अनके बीओन पर रखेंगे या तो एपर रह सकते हैं या तो सी पर रह सकते है तो हम सी पर रखे सट्म के सट्रीटा धीपर देख दना है यह आदार यह qidla से देखेंगे समने वला भी अधार यह हो जाएगा पूर्म कर्ण का मान निकालेंगे, लिखेंगे, इन टेंगल A, B, C, इसमें कर्ण निकालना है तो कर्ण को H बोलेंगे, H equal to formula होगा P square plus B square H का हम नाम देदेंगे A C H वाले भुजा का नाम है A C equal to root under और P यानि लंब जो है उस भुजा का नाम है A B हो जाएगा A B का whole square और B जो है यानि अधार इसका नाम हो जाएगा B C का whole square A B का value दिया है A B का value दिया है 8 हो जाएगा 8 का whole square B C का value दिया है 7 तो हो जाएगा 7 का whole square 8 का square करेंगे 64 होगा 7 का square करेंगे 49 होगा दोनों को plus करेंगे तो root 113 आएगा root 113 का वर्गमूल नहीं निकलेगा क्योंकि ये पुर्ण वर्ग नहीं है पुर्ण वर्ग नहीं होने के कारण रूट 113 का वर्गमूर नहीं निकलेगा पहला सवाल को लिखेंगे एच नहीं था एच का मांद निकाल लिए इसके बाद पहला जो सवाल है उसको लिखेंगे पहला सवाल हमारा 1 प्लस साइन ठीटा 1 माइनस साइन ठीटा बटे में है 1 प्लस कॉश ठीटा इंटू 1 माइनस कॉश ठीटा अब इसका मान निकालना है यहाँ पर देख रहे हैं इसको अगर यह मानते हैं इसको भी मानते हैं तो हमारा एक फॉर्मूला सेट हो रहा है यह प्लस बी इंटू यह माइनस बी तो क्या करेंगे इस formula पे set कर देंगे तो देख रहे हैं formula में a plus b ये चेहरा जो है इस से मिल रहा है तो इसके बराबर हो जाएगा a square minus b square तो a का value हो जाएगा one तो हो जाएगा one का holy square minus है तो minus b to be a value हो जाएगा साइन ठीटा एसकूयर है तो साइन ठीटा का holy square हो जाएगागा भड़र यहीं फर्मुला से ओगा इसको अगर ए मांते हैं इसको भी मांते हैं कि इसको भी मांते हैं मांते देखिए तो दियान दीजेगा यह भी नीचे वाला टर्म भी A plus B into A minus B के फर्मूला पर सेट हो रहा है तो इसको क्या करेंगे इसी फर्मूला पर बिठा देंगे इसी फर्मूला पर सेट कर देंगे फर्मूला है यह square एक विल्य हो जाएगा one तो one का whole square सब्सक्राइब बड़ेबंगे साइन जीटा करेंगे सब्सक्राइब नमें उसक्वार कहने तो इसकोर ठीटा होना यह इसके बाल आप थोरा से हम एक प्रमूला को देखेंगे प्रमूला होता है साइन इसका प्लस कोस को टिकल टू बन तो यहां से साइन इसको ठीटा का वियू निकालेंगे तो इधार है इसको दाइं तरफ ले जाने के लिए क्या करेंगे यह plus में है, sine change हो जाएगा, हो जाएगा, cause square theta, और यहाँ से पिर क्या करेंगे, cause square theta का भी मान निकालेंगे, तो right side में देख रहे हैं, one पहले से है, फिर left side से sine square theta को right side में लेके जाएगे, यह प्लस में है इधर हो जाएगा माइनस में यानि कहने का मतलब one minus cos square theta के बराबर क्या लिख सकते हैं sin square theta और one minus sin square theta के बराबर लिख सकते हैं cos square theta तो यहाँ पर one minus sin square theta है तो one minus sin square theta के बराबर लिख सकते हैं cos square theta ठीक है इसके बाद फिर one minus cos square theta के बराबर सकते हैं साइन स्कॉयर ठीटा अब फिर एक फॉर्मूला हम लोग पहले पिछले वीडियो में देख चुके हैं कि कोश ठीटा बटर साइन ठीटा इकवर टू होता है कोश ठीटा अगर इसी फॉर्मूले में यहां पर एसकॉयर दे दें तो यह भी हो जाएगा स्कॉयर ठीटा के बराबर अलिए सकते हैं स्कॉल्मूला यहां पर आतर इसके बराबर हो जाएगा में कवाइब इसकुरं जबाइब यहां पर रहा कि दूसरा सवाल वे सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब करेंगे तो 64 आएगा यह रहा दोनों सवाल कांसर अब अगले वीडियो में देखेंगे नेक्स्ट सवाल तब तक के लिए थिंक्यू